स्वेट माडन दा अगला विश्चा है, मूड नहीं असी जैसा सोचन लग देयां वैसी बनन लग देयां सोच दे सूतरनाली साड़े व्यक्तित्तव दा ताना बना बुणे आरंद है साड़े विचार चंगे होंगे तासी चंगे बांड जांगे बुरे विचारा नू लएके बुरे बनांगे ही उन प्रशने उठता है कि चिंतन नों किस परकार सई दिशाच रख्या जाग अजिया केड़ा उपाए कि असी कदे गल्त सोच विच उल्जिये ही न परगट है कि ऐसा करना असान नहीं क्योंकि असान नहीं एसलिव ज्यादा तर लोग गल्त सोच फसी रहन दे कारण दुखी जीवन बितां दे रहन दे हन ते बहुत ही कट लोग सुख मै जीवन जीप औं दे हन जीवन देएन सारियन संबावनमा तो ज्यादा तो ज्यादा लाब उठान लई सब तो पहला शर्त है कि स्वास्थ ते स्वास्थ निर्भर कर दे, सई सोच दे, साड़े द्वारा सोचे गए विचारां दे अनुरूपी, साड़े स्रीर दा हरी कणूं काम करन लग दे, तांदरूस्त विचार चंगे काम करौंगे, अस्वस्त विचार बुरे कम ते बुरे क आज दे अंग वियां, येस अंग दे रूप च रूगी होके, असी समाई दे सरीर नुवी कश्ट पुचानेयां। तांदरुस्त सरीर लई हर समय दे हर हाल च खोश रेन दे आदत पोना ज़रूरी है। खोश रेन लिए ज़रूरी है कि असी स्वार्थ, किरना, कुरोध नुचाड़की, हर किसे नाल प्यार करना, ते नाल हंदर दी रखना, किसे दे भी दुख च काम मोना सिखिए। येस परकार असी दूसरे नुवी परसान राख सकतेयां। ते दूसरे नुपरसान कार की प्रापत होई परसंता दी तुलना च संसार दी कोई भी परसंता नहीं टिक दी। पर एस सब असी तादी कार सकतेयां ज़रू ठीक टांग नाल सोचन दी आदत पाईये। ते ठीक टांग नाल सोचन दार थै, अपने मूर दी दासतान तो मुक्त होगे, बुद्धी ते विवेख नाल सोचके काम करिये। सिरुप मूर दे अनुरूप काम करन दार थै, असी अपने पलान दे या वेगान दे दासान। अजया होके असी किसे द्रिष्टी नालवी पशुआं तो स्रेष्ट नहीं रहा जान्दे। मुनुख ते पशूच अंतरी के वले है कि पशूच विवेक जा बुद्धी तो काम लेंदी योगता नहीं हुन्दी। विवेक शील प्राणी ही मनुख कहोंद है। लेकिन असी हत्तव सविकार करके खुदनु मनुख्यों देतो गिरा देनिया। मूड दे अनुसार कम करके असी उस समेपा में कुछ विकार बैठिये। उस कुछ विकार गुजरन्दा पल ती पल गरवीं अन्भव कर लिये। पर ऐसे ज कीता गया कम अगे चलके तो अनु किन्ने संकर् सकता है। ये इस गलनु जे तुसी पहला तुई सोच पाई हुन दे ता मूड नु चटक के दिमाग दी सई सोच दे अनुरूप कम कीता हुन दा। गल्त सोच नाली जीवन दे फैसले गल्त हुन दे है। दुखा दे पहाड टूट पेंदे है। हर एक चिंता दी जड़ गल शितरूप नल पाया जा सकते है। सब तो पहला तो तुसी अपने क्रोध उते काभू पौना सिखो। क्रोध करन नल पूरे स्रीचिक परकारदा जैर कुडन लग दे। लम्मे समय तक चिंता कर दे रहें नल अधरांग तक हो सकते। इसले चिंता करना भी छड़ दियो। प पर अमनों वी चटक सुटो। पर के में तुसी कहोगे तै सब क्या देना ता आसान है पर करना मुश्किल है। मैं समय दा जैसे तन तुसी अपने मूड दी गुलामी छड़ के ठीक तरा नल सोचना शुरू कर दे होगे। ओस दिन ना ता तो अनों कोई परमस्ताएगा ना चनता ना ही तुसी किसे ते क्रोधत होगे क्योंकि तुसी सोच चुके होगे कि क्रोध किस होते किस ते नहीं बलके अपने आपते क्रोधत होगे अपना ही ता लहू जरीला करोगे किसे दा की वगाडोगे पैकिस रीज दा जो हाले नहीं है होवेगी जा पता नहीं नहीं हो ता फिर अपने तान्नू होने तो क्यों चिन्ता दी चिताच जला जला की राख कर लई जदो जो होएगा देख्या जाएगा चिन्ता करन जा पैपी धोन नालो ता चंग है इनी शक्ती लगा के उस चिन्ता दे कारणूई समापत कर मारू उदारंदे तो औरते मन लओ तुसी रुपए पैसे दी चिन्ता जो कुड़े जा रहे तक कि इस तरह कुड़ कुड़ के तुसी रुपए पैदा कर लओगे बलके उल्टा होएगा है कि जिनना कुछ कमार है तो भी हाथ तो बैठोगे क्योंकि हर समेच चिन्तत रहके तुसी ना ता कोई नोकरी निबा सकोगे ना वपार इसलिए रुपए दी चिन्ता छड़के रुपए कमार दे ले होर ज्यादा मेनत करो ता इस चिन्ता दा कारणी समापत हो जाएगा ते परकार जे तो नो अपनी सेद दी चिन्ता है ता चिन्तत रहके तुसी अपनी सेद ओर ज्यादा खराब कर लाँगे चिन्ता रहत होके इलाज करणाल जल्दी तंद्रोस्त हो जाओगे और ता नु तो Heur भी ज्यादा चुकननी रेन दी लोड़े क्योंकि उना दी क्रोध चिंता पैयादधा पैड़ा असर सिर्फ उना ते नहीं पैंदा बलकि उना दी बच्चेयां ते यानि पावी संतान ते भी पैंदे एकदम सिद्धे तोर ते पैंदे गर्ब तक दे शिशूत ते माता दी सोच दा असर पैंदे ज्यादा बच्चे जो अपंग अन्य गुंगे बैरे पैदा हुंदे इदा बहुत वड़ा कारण गर्ब वस्थाच माता दी मन स्थिती ही रही हुंदे माता दी सुबा दी इर्खा, स्वार्थ परता, आदवी बच्चे दा सुबा बन जान दी जिस व्यक्तिनों अपने मनों वेग उते काबू रखन दा अब्यास नहीं हुंदा ओ सनाववां दे रोगां दा शिकार हो जान दे ओ दी निश्चे शक्ती कमजोर हो जान दी है त्यों बेपेंदे ते लोटे दी तरां जंदगी परेदर तो दर खाली लोड़कदा रहन दे अपने आपते काबू ना रख सकन वळा वपारी अपने वपार दा नास कर बन दे अपनी सेथ खोद दे बजार चे अपनी साक मेटाल दे मैं अजय कई वड़े वपारिया नू जान दा जिनादा कदे बड़ा मान सी लेकिन अपने आपते यानी अपनी जुबान ते काबू ना रख पौन ते क्रोध नू पी ना सकन दे दुर गुण दे कारण अज कंगाल होए बैठे है कुझ लोक अजय भी हुन दे है जो हर किसे विच दोशी कड़ दे रन दे है खुलके हर किसी दी निंदा कर दे फिर दे है उन्हानों देखके अजया लगदा है जिमी अपने सिवा बाकी पूरी दुनिया नू दोश दी खान समय दे है ठीक है समय दे रन ये स्च भी कोई खास गाल नहीं लेकिन हर किसे नू कहन देता ना फिरो वरना कौन है जो अपने दोशां दे बखान सुनके सह जाए ते प्रतिकार ना करे हर समय हर गल्च दुजियां दे दोश कट के टोक दे रहन दे आदत दा सब तो बुरासर तुसी अपने बच्चियां दे पोंदे हो बच्चियां दे व्यम हो जान्द है कि उनाज कोई गोण है नहीं सब दोशी दोश है अखीरोन दोशां नू अपने चरित्तर दा जरूरी आंगमान के अपना लेंदे है उदारंदे तौरते जे तुसी अपने बच्चियां नू हर गलते टोक के बुद्धु बुद्धु केंदे रहोंगे ते चंगापला बच्चा वास्तवज बुद्धु बन जाएगा जे तुसी नकार आत्मक्चिन तंचकिर के निराश होए पहयो ताउवी अपने आपनू एक एणदा अब्यास करो के नहीं इस सब कुछ नहीं मातर मेरी गल्थ सोचदा नतीच है नहीं ता मैं इस तरांदी हालात नू चलनदे ली पैदा नहीं होया मैं ता बहुत वड़ेवडे काम करने है ऐसे च अपने जीवन दे सुखदान भवानों याद करन दी कोशिश करो मान बदलन दे ले किसे तरांदा कोई मन रंजग काम लेके बैठो होर नहीं ता कोई हलका फुलका नोवल चुकलो जा उटके वजार्च को मन निकल पाओ या सिनमा वेखाओ कि सेवी तरां थोड़ी देर देले अपने रोगी विचारां तो खोदनों हटालाओ ते फिर तुसीं ये सब्यास्ता चम्तकारी नतीजा देखके दंग रह जाओगे अज कल दे अत्त व्यास्त ते त्रस्त जीवन दे पज दी होई तारा दे विचकार वीत्वनकु जैसी व्यक्ती मिल जानगे जो ये सारी पाच दोड़ दे बावजुद अपने सुभाचिक अध्पुद परकार दा ठहराओ विक्षान्ती कनुखी संतुष्टी लई होंदे हन ये हुई लोग हैं जो अपने मूड दी गुलामी करंतों इनकार कर चुके हैं वल्त चिन्त नूँ चटकके सही सोच दियादत पाच चुके हैं ये लोग कदे कोई वी काम्बेना सोचे समझे नी करंदे कदे क्यांदी होय नहीं मिलणगे कि मूड नहीं जब अस मूड दी ता गल्ल ये ता मूड दा मूड कटके सुट चुके हुन्दे हैं तन्वाद